namaskar dosto, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं Vivo y3s mobile में दोस्तों app lock kaise kiya jata है। तो दोस्तों चलिए सीखते हैं इस वीडियो में। दोस्तों आप देखेंगे आपके मोबाइल में एक आई मैनेजर का एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। आई मैनेजर की एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ कोने में देखेंगे यूटिलिटी टूल्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे एक प्राइवेसी पासवर्ड बनाने के लिए बोलेगा, आप दोस्तों बना लीजिए। अगर आप दोस्तों पासवर्ड नहीं पैटर्न रखना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों देखेंगे पासवर्ड ऑप्शन का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप दोस्तों जो है 4 डिजिट में पासवर्ड रख सकते हैं या पैटर्न रख सकते हैं, जो भी सेलेक्ट करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने कर लिया है, यहाँ से दोस्तों कैंसिल कर देंगे, ठीक है। अब दोस्तों अपना जो है एक पासवर्ड बना लेते हैं, ठीक है। बनाने के बाद में दोस्तों अब यहाँ पे एक कंफर्म के लिए डाल देंगे और डालने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आप रिकवरी के लिए दोस्तों कुछ भी यहाँ पे डाल सकते हैं, जो इच्छा हो डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम 2 डाल दिए हैं, ठीक है, और यहाँ पर भी दोस्तों 2 डाल देते हैं। अब यहाँ से डन कर देंगे और डन हो जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन शो हो रहा है, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आपके मोबाइल में जो भी ऐप्स हैं सारी की सारी शो हो रही हैं। अब दोस्तों जिस ऐप पे आपको लॉक लगाना है यहीं से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हम क्रोम ब्राउज़र को लॉक करना चाहेंगे तो इसे इनेबल कर देंगे और ये दोस्तों हमारा सक्सेसफुली क्रोम ब्राउज़र पे लॉक लग चुका है। तो यहाँ से बैक जाएंगे और देखते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे ये रहा हमारा क्रोम ब्राउज़र, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमारा लॉक लगा हुआ है। अब दोस्तों जो भी आपने पासवर्ड या पैटर्न बनाया है यहाँ पे डाल देना है, ठीक है, और ये हमारा दोस्तों ओपन हो जाएगा, ठीक।